Hello viewers, इस lesson में हम आपको replace function के बारे में बताएंगे कि replace function किस तरह Excel में काम करता है फिछले lesson में हमने substitute function के बारे में आपको बताया था और substitute function हमने कहा था कि string के अंदर string, string within a string हम इसे replace करना चाहा रहें, तो यह peach tree string है और इसमें हम peach को replace करना चाहा रहे थे mango से इसका syntax यह था, substitute, yesl reference, फिर जो old हमारे पास value थी, वो थी peach और new value हमारे पास क्या थी, mango तो इस तरह इसने peach को mango से replace किया, तो इसमें substitute function में यह था कि हमें string का पता था, और इसकी position का पता नहीं था, अब replace और substitute function यह उसमें फर्क यह है, कि replace में आपको position का पता होता है आपको string का पता नहीं होता substitute में आपको string का पता होता है position का पता नहीं होता अब हम चाह रहे हैं कि यह जो peach tree है यहापे जो hetpr replace function with nothing मतलब हम इसे खतम करना चाहा रहे है तो हम इसके लिए हम replace function उस करेंगे replace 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 function अब old text क्या है old text हमारे पास ये है इस cell में old text है फिर हम start कितने करेक्टर से हम start ले रहे हैं मतलब जिस character को हम replace करना चाहा है वो इसकी position क्या है तो ये है P E A C H 5 6 नंबर पे है 6 position पे हैं तो हम इसे क्या देंगे 6 position पे और कितने जो characters हैं उनको हम replace करना चाहा है तो हम एक character है चिसरब hyphen हैं हम उसको replace करना चाहा है फिर कामा new text new text मतलब जो एक हम ने रे प्लेस किया है उसकी जगा हम क्या लगाना चाहा है फर्स करें हम इसकी जगा underscore लगाना चाहा है या फिर star लगाना चाहा है तो देखें हम यहाँ पे यह जो एस्टरिस है वो लगाएंगे quotes के अंदर किसके अंदर quotes के अंदर यह देखें और brackets हम close कर लेगे यह देखें page यह जो character है इसने replace किया है icon को किस से star से अब हम formula editing में यह double click करके आप editing में जाएंगे और हम इसे जो बिल्कुल मतलब कोई character हम insert ही नहीं करना चाहा है तो हम इसे हटा देंगे और enter कर देंगे यह देखें इन दोनों की बीच अब कोई भी character नहीं है तो substitute function में हम string के अंदर हमें string का पता होता है और replace जो function है उसमें हमें position का पता होता है string का पता नहीं होता है